नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के 30 लाख किसानों को दी जाएगी पैंतीस सौ रुपये की आर्थिक मदद। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने रविवार को राज्य के 30 लाख प्रभावित किसानों के लिए प्रत्येक को पैंतीस सौ रुपये की प्रारंभिक सूखा राहत की घोषणा की है। राज्य सरकार ने 29 अक्टूबर को राज्य के 260 प्रखंडों में से 226 को सूखा प्रभावित घोषित किया था। बता दें, रामगढ़ जिले के लुकैया टांड इलाके में एक जनसभा को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि यह एक शुरुआती राहत होगी, उन्हें और अधिक राहत राशि मिलेगी, क्योंकि हमारी सरकार ने केंद्र सरकार से भी सूखा राहत पैकेज की मांग की है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि जल्द ही प्रभावित किसानों को प्रारंभिक राहत राशि वितरित करने के लिए गांव और पंचायत स्तर पर शिविर आयोजित किए जाएंगे। मुख्यमंत्री रविवार को अपने दादा सोबरन मांझी की पैंसठवीं पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि देने अपने पैतृक गांव पहुंचे थे। मालूम हो कि Jharkhand सरकार ने राज्य के सूखा प्रभावित प्रखंडों के लिए केंद्र से छियानवे सौ बयासी करोड़ रुपए के वित्तीय पैकेज की मांग की है। Jharkhand के अल्पसंख्यक शिक्षकों को पुरानी पेंशन का मिलेगा लाभ। Jharkhand अल्पसंख्यक माध्यमिक शिक्षक संघ का राज्य स्तरीय महाअधिवेशन राजधानी Ranchi के संत जॉन्स हाई स्कूल में संपन्न हुआ। इस मौके पर बिशुनपुर विधायक चमरा लिंडा, सिसई विधायक जिग्गा सुसारेन होरो और जीएल चर्च के बिशप सीमांत समद तिर्की समेत काफी संख्या में संघ के लोग उपस्थित थे। बतौर मुख्य अतिथि बिशुनपुर विधायक चमरा लिंडा ने कहा है कि अल्पसंख्यक शिक्षकों के साथ वो भावनात्मक रूप से जुड़े हुए हैं, उनकी सभी समस्या और परेशानी से अवगत हैं। उन्होंने कहा है कि अल्पसंख्यक शिक्षकों को पुरानी पेंशन स्कीम का लाभ जरूर मिलेगा। उन्होंने मिशनरियों तथा अल्पसंख्यक स्कूलों द्वारा दी जा रही स्तरीय शिक्षा का उल्लेख करते हुए कहा है कि सुदूर क्षेत्रों में शिक्षा का अलख जगाए हुए हैं और समाज, राज्य और देश के विकास में अच्छी भूमिका निभा रहे हैं। जयराम महतो चार थानों की पुलिस की घेराबंदी में भी भाषण देकर निकल पड़े। झारखंडी भाषा संघर्ष समिति के नेता जयराम महतो रविवार को बलियापुर क्षेत्र में पुलिस की भारी घेराबंदी के बावजूद बलियापुर हवाई पट्टी पहुंचे। करीब एक घंटे तक समर्थकों को संबोधित करने के बाद अपने गंतव्य की ओर निकल गए। मालूम हो कि रविवार को बलियापुर हवाई पट्टी मैदान में खतियानी रैयत विस्थापित मोर्चा की बैठक आयोजित की गई थी। इसमें झारखंडी भाषा संघर्ष समिति के नेता जयराम महतो को भी आमंत्रित किया गया था। पुलिस प्रशासन को जयराम महतो के आने की सूचना मिली तो उसे पकड़ने के लिए पुलिस प्रशासन की ओर से बलियापुर हवाई पट्टी मैदान के अगल बगल भारी संख्या में पुलिस तैनात कर दी गई। बलियापुर थाना के अलावा झरिया, तीसरा, जोरापोखर थाने की पुलिस व जिला से अतिरिक्त पुलिस बल भी मंगाया गया था। केंदुआ टांड मोड़, गोली टांड मोड़ समेत कई स्थानों पर पुलिस बल की तैनाती कर दी गई थी।
मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा, जल्द दूर होगी शिक्षकों की समस्याएं। अखिल Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ पूर्वी सिंहभूम जिला कमेटी के नेतृत्व में सैकड़ों शिक्षकों ने स्वास्थ्य एवं आपदा प्रबंधन मंत्री बन्ना गुप्ता से रविवार को उनके जमशेदपुर स्थित आवासीय कार्यालय में मुलाकात की। इस दौरान उन्हें चार सूत्री मांग पत्र सौंपा गया। इन मांगों पर शीघ्र पहल कर समस्या समाधान का निवेदन किया। शिक्षक नेता सुनील कुमार ने अनुरोध पर मंत्री ने कहा है कि शिक्षकों की मांगें पूरी करने हेतु वे लगातार प्रयासरत हैं और आगे भी रहेंगे। उन्होंने इस संबंध में कहा है कि मुख्यमंत्री को भी निवेदन कर शीघ्र समस्या समाधान का अनुरोध किया है तथा शिक्षकों की समस्याओं को पूरा करने हेतु मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का भी दृष्टिकोण सकारात्मक है। Ranchi में पति ने पत्नी पर फेंका तेजाब। Ranchi के नामकुम थाना क्षेत्र स्थित मौलाना आज़ाद कॉलोनी रोड नंबर तेरह निवासी आमिर ने गुस्से में अपनी पत्नी हिना परवीन तीस वर्षीय पर तेजाब फेंक दिया है। इससे हिना गंभीर रूप से झुलस गई है। तेजाब फेंकने से हिना का चेहरा, गला, हाथ और सीना जल गया है। जानकारी मिलते ही मायके वाले ने तत्काल अंजुमन अस्पताल लेकर गए, जहां से बेहतर इलाज के लिए रिम्स रेफर कर दिया गया है। आईएएस पूजा दो माह बाद फिर गई जेल। मनी लॉन्ड्रिंग मामले की आरोपित सस्पेंड आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल दो महीने बाद फिर Ranchi के बिरसा मुंडा सेंट्रल जेल गई है। रविवार की शाम पुलिस सुरक्षा के बीच उसे रिम्स से होटवार स्थित बिरसा मुंडा सेंट्रल जेल ले जाया गया। मालूम हो कि गत 27 सितंबर 2022 को सीने में दर्द की शिकायत के बाद रिम्स के पेइंग वार्ड में भर्ती थी। बता दें कि रिम्स के पेइंग वार्ड में भर्ती मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार सस्पेंड आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल मेडिकल रिव्यू में स्वस्थ पाई गई है। रिम्स प्रबंधन जेल प्रशासन को मेडिकल रिव्यू की रिपोर्ट भेज दी थी। इसके साथ ही पूजा सिंघल के रिम्स से जेल जाने की चर्चा जोरों पर थी। खरसावां में आजसू की बैठक, बूथ स्तर पर पार्टी को मजबूत करने पर जोर। सरायकेला खरसावां जिला अंतर्गत खरसावां के आकर्षणी वन विश्रामागार में रविवार को आजसू पार्टी की संगठनात्मक बैठक खरसावां विस प्रभारी संजय जारिका की अध्यक्षता में हुई। बैठक में मुख्य रूप से बूथ स्तर पर संगठन को मजबूत बनाने पर चर्चा की गई। हर वर्ग के लोगों को संगठन से जोड़ने पर बल दिया गया। साथ ही पार्टी के आगामी कार्यक्रमों को सफल बनाने पर भी चर्चा की गई। बैठक में आगामी एक जनवरी को खरसावां में आयोजित होने वाले शहीद दिवस की तैयारी पर भी विशेष चर्चा की गई। ईडी को देवघर के तीन जमीन कारोबारियों की संपत्ति की तलाश। प्रवर्तन निदेशालय को देवघर के तीन जमीन कारोबारियों की संपत्ति की तलाश है। ईडी के उप निदेशक ने रजिस्ट्री विभाग को तीनों जमीन कारोबारियों की संपत्ति सर्च करने का निर्देश दिया है।
तीनों जमीन कारोबारियों समेत उनके पत्नी एवं पुत्र के नाम से जमीन का डीड तलाशने का निर्देश है। अब रजिस्ट्री विभाग ने देवघर सब रजिस्ट्रार से उक्त जमीन कारोबारियों के डीड का ब्यौरा जल्द उपलब्ध कराने को कहा है। बताया जाता है कि तीन जमीन कारोबारियों में एक जसीडीह थाना के रोहिणी के समीप का रहने वाला है, जबकि दूसरा नगर थाना क्षेत्र के बिलासी एवं तीसरा रिखिया थाना क्षेत्र के अमगढिया निवासी जमीन कारोबारी है। कोडरमा में बाल विवाह की कोशिश, हाई कोर्ट ने लिया स्वतः संज्ञान। Jharkhand के कोडरमा जिले के कोडरमा थाना क्षेत्र के बरसोतियाबर आदर्श मोहल्ला में 12 वर्षीय नाबालिग की शादी कराने की कोशिश के मामले में Jharkhand हाई कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लिया है। कोर्ट ने जिला विधिक सेवा प्राधिकार कोडरमा को इस मामले में समुचित कार्रवाई करने का निर्देश दिया। बच्ची का बयान दर्ज किया गया और चाइल्ड लाइन ने प्रखंड विकास पदाधिकारी को कानूनी कार्रवाई के लिए पत्र लिखा है। बता दें, कोडरमा जिले में एक बच्ची की शादी उसके परिजन जबरन करवा रहे थे। बच्ची की सहेली ने इसकी सूचना पुलिस और चाइल्ड लाइन को दी। इसके बाद पुलिस अधिकारियों की मदद से उसकी शादी को रोका गया। मामला प्रकाश में आने के बाद हाई कोर्ट ने इसका संज्ञान लिया और जिला विधिक सेवा प्राधिकार कोडरमा को समुचित कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। रामगढ़ में जल्द खुलेगा मॉडल स्कूल। अपने दादा सोबरन सोरेन के शहादत दिवस के मौके पर रामगढ़ के लुकैया टांड पहुंचे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि Jharkhand में प्राइवेट स्कूलों से बेहतर सरकारी विद्यालय बनाए जाएंगे, जिसमें अगले वर्ष से बच्चों की पढ़ाई शुरू की जाएगी। उन्होंने कहा है कि dumka, पलामू एवं गढ़वा में मॉडल स्कूल का उद्घाटन किया गया है, जिसमें प्राइवेट स्कूल से अच्छी पढ़ाई होगी। बहुत जल्द रामगढ़ में भी मॉडल स्कूल खुलेंगे। उन्होंने कहा है कि शिक्षकों को विशेष रूप से प्रशिक्षण दिया जाएगा। सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना से बच्चियों का होगा विकास। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि राज्य में सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना शुरू की गई है। इस योजना के माध्यम से सभी गरीब वर्ग के बालिकाओं को कक्षा आठवीं से लेकर कक्षा बारहवीं तक वित्तीय सहायता प्रदान की जा रही है। इसके साथ ही 18 वर्ष पूर्ण होने के बाद संबंधित किशोरी के बैंक खाते में चालीस हजार की एक मुश्त राशि भी प्रदान की जाएगी। उन्होंने कहा है कि राज्य की वैसी बच्चियां जो उच्च शिक्षा लेकर इंजीनियरिंग, डॉक्टर, बीडीओ, सीओ बनना चाहती है, उनके सपने को हमारी सरकार पंख दे रही है। शिक्षा ग्रहण करने में गरीबी बाधा न बने, इसके लिए हमने कार्य योजना बनाने का काम किया है। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने सांकेतिक रूप में शिलापट के माध्यम से स्कूल ऑफ एक्सीलेंस मॉडल विद्यालय Masaliya, dumka school of excellence राजकीय बालिका उच्च विद्यालय Medininagar, R K girls school Garhwa, आश्रम आवासीय विद्यालय रनिया खूंटी एवं आश्रम विश्वासीय विद्यालय ओरमांझी का उद्घाटन किया।
कोडरमा में हाईवा लूटकांड को अंजाम देने वाले सात गिरफ्तार। Jharkhand के कोडरमा जिले में पुलिस ने कुख्यात अपराधी बबलू राय सहित सात अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है। उनके पास से हथियार व अन्य सामान भी बरामद हुए हैं। बताया जाता है कि इसी गिरोह ने बांझेडीह पावर प्लांट के पास फोर लेन से गत दिनों हाईवा लूटकांड को अंजाम दिया था। जयनगर थाना में पूरे मामले की जानकारी देते हुए रविवार को माइका अंचल निरीक्षक अवधेश सिंह ने बताया है कि पुलिस अधीक्षक कुमार गौरव को सूचना मिली थी कि बांझेडीह पावर प्लांट खेडोबर के रास्ते में दो अपराधी घूम रहे हैं। उनके पास हथियार भी है और वे किसी घटना को अंजाम देने की फिराक में हैं। पंचघाघ में थर्मोकोल के इस्तेमाल पर रोक। Jharkhand के प्रसिद्ध पंचघाघ जलप्रपात की स्वच्छता को बनाए रखने के लिए कोडकेल पंचायत की मुखिया मरियम होरो के नेतृत्व में विभिन्न ग्राम सभाओं और पर्यटक मित्रों ने रविवार को एक नई शुरुआत की है। पंचघाघ परिसर में थर्मोकोल के इस्तेमाल पर पूर्णतः रोक लगा दी गई है। यहाँ अब गांव की महिलाएं सखुआ के पत्तल और दोना बेच रही है। महिलाओं द्वारा अन्य स्थानीय उत्पादों के स्टॉल भी परिसर में लगाए गए हैं। बाहर से आने वाले सैलानी अब दोना पत्तल खरीद रहे हैं। इससे गांव की महिलाएं पैसा भी कमा रही है, वहीं पंचघाघ की स्वच्छता भी बरकरार रह रही है। आईआईटी धनबाद के दीक्षांत समारोह में भाग लेंगे रक्षा मंत्री के वैज्ञानिक सलाहकार। आईआईटी धनबाद का दीक्षांत समारोह 12 दिसंबर को मनाया जाएगा। इसमें रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के वैज्ञानिक सलाहकार जी सतीश रेड्डी बतौर मुख्य अतिथि शामिल होंगे। दीक्षांत समारोह को लेकर आईआईटी धनबाद में तैयारी शुरू हो गई है। इस दिन 2022 में पास करने वाले अठारह छात्र छात्राओं को डिग्री दी जाएगी। रजिस्ट्रेशन कराने वाले छात्र छात्राओं की 11 दिसंबर की शाम चार बजे तक कैंपस में रिपोर्ट करने को कहा गया है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नहीं कराने वाले छात्र छात्राएं दीक्षांत समारोह में शामिल नहीं हो सकेंगे। Jharkhand के 18,000 स्कूल नहीं दे रहे बच्चों की उपस्थिति की रिपोर्ट। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने राज्य के सभी स्कूलों से शत प्रतिशत बच्चों की उपस्थिति की रिपोर्ट प्रतिदिन देने का निर्देश दे रखा है। इसके बावजूद स्कूली बच्चों की उपस्थिति की रिपोर्ट विभाग को नहीं दे रहे, जबकि राज्य के सरकारी स्कूलों में नामांकित कुल बच्चों में से औसतन 10 लाख बच्चे रोजाना अनुपस्थित रहते हैं। इधर उपस्थिति की रिपोर्ट देने वाले स्कूलों की संख्या भी हर माह कम हो रही है। बता दें, राज्य में कुल पैंतीस हज़ार चार सौ तीस विद्यालय हैं। इन स्कूलों को ई विद्यावाहिनी पोर्टल के माध्यम से बच्चों की प्रतिदिन की उपस्थिति की जानकारी स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को देनी होती है, जिसमें कक्षावार कुल नामांकित बच्चे और उस दिन बच्चों की संख्या के बारे में बताना होता है। धन्यवाद।